नमस्कार दोस्तों, welivemidia में आपका स्वागत है। तो आज हम बताने जा रहे हैं दोस्तों Gmail account के के बारे में। Gmail account को सेव कैसे रखें, secure कैसे रखें, ठीक है। क्योंकि इस समय Gmail account एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रखने के लिए बहुत ही अच्छी शेयरिंग वेबसाइट है, एप्लीकेशन भी है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हम बहुत सारा अपना डॉक्यूमेंट्स बहुत कुछ अपना रखते हैं, अपनी प्राइवेसी, और यहाँ पे हम secure के लिए परेशान रहते हैं कि कहीं हमारा डाटा कहीं लीक ना हो जाए, कहीं इसका कहीं कोई हमारे Gmail account को कोई हैंग ना कर ले और हमारी प्राइवेसी को दिक्कत हो, ठीक है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए हमने तीन ट्रिक आपको बताएंगे। अगर तीनों ट्रिक को अगर आप आजमाते हैं तो आपका Gmail account कभी हैंग नहीं होगा और आपका जो Gmail account है सेफ रहेगा। तो उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा और स्टेप बाय स्टेप जो ती, तीसरा हमारा स्टेप है Gmail account का बहुत ही महत्वपूर्ण है। और वैसे तो तीनों हैं बट तीसरा बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें और वीडियो को पूरा देखें। ज़्यादा समय ना गंवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो दोस्त हमारे से विजिट कर रहे हैं उनके लिए धन्यवाद, और जो पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन है उसको भी दबाएं क्योंकि आने वाली वीडियो बिल्कुल मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसको secure रखने करने करना क्या है आपको, तो क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना कर लेना है दोस्तों। क्रोम ब्राउज़र को ओपन आप करते हैं तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पे थ्री जो डॉट है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो नीचे आ जाएंगे, सेटिंग का ऑप्शन है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सेटिंग में सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। सेटिंग में क्लिक करेंगे और नीचे जाएंगे, ये हमारी प्राइवेसी है, प्राइवेसी पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डाटा, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे आपकी पूरी हिस्ट्री रहती है और आपको यहाँ से यहाँ से आप हिस्ट्री को छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुकीज कुकीज जो ये कुकीज है इसको टिक करके आप क्लियर डाटा कर दें, यानी कि इसको बार-बार आप करते रहिए। ये डेली नहीं लेकिन हफ्ते दो हफ्ते में आप करते रहेंगे तो आपका डाटा आप बिल्कुल आपका Gmail account सेफ रहेगा। दूसरी ट्रिक है, मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ। दूसरी ट्रिक ट्रिक क्या है कि ये पासवर्ड, जो ये पासवर्ड है दोस्तों, जो पासवर्ड है दोस्तों, यहाँ पे आपका डाटा, यहाँ पे पासवर्ड आपका सेव होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या कर लेना है, यहाँ से यहाँ से इसको बंद कर लेना है। यानी कि कोई भी आप वेबसाइट खोलते हैं, कोई भी आप अपना किसी वेबसाइट पर लॉगिन करते हैं तो आपका डाटा यहाँ पे सेव होता है। तो उसको क्या कर लेना, आप कर लेना है। यहाँ पे किसी प्रकार का कोई पासवर्ड सेव नहीं करना है। अगर आप पासवर्ड सेव करते हैं तो आपका आपका Gmail account या आपका कोई भी वेबसाइट secure नहीं रहती है, ठीक है। तो आपको यहाँ से ऑफ कर लेना है। और तीसरा और महत्वपूर्ण जो जानकारी है तो मैं आपको बता दूं कि आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे टाइप करना है माई अकाउंट। माई अकाउंट जैसे ही आप ओपन करते हैं तो पहले नंबर पे ही आ जाता माई अकाउंट, ठीक है। और इसको आपको ओपन कर लेना है। और बता दूं दोस्तों कि जो तीसरी और महत्वपूर्ण जानकारी है, यहाँ पे जो ये सिक्योरिटी का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको हम्म ये जो है आप देख पा रहे हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन, इसको आपको कर लेना है। इसमें क्या है कि आपको आपका मोबाइल नंबर मांगेगा और मोबाइल नंबर जैसे ही आप फिल करेंगे आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी ओटीपी डालने के बाद आपकी जो Gmail account है बिल्कुल secure हो जाएगा। जब भी कोई आपका Gmail account अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में, अपने पीसी में कहीं भी खोलने की कोशिश करेगा तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा और जो आप उससे बताएंगे नहीं और वो खोल नहीं पाएगा। अगर आप खोलना चाहेंगे तो इजीली आप खोल पाएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, इसको आप आजमाइए और अपने Gmail account को सेव करिए। और हमारी जो पीछे की वीडियो बहुत सारी हैं, अगर आप उनसे कुछ सीखना चाहते हैं तो पीछे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाइए और बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करिए। Thank you for watching video.